दिल में छेद जिसमें उस इंडिविजुल का दिल बंद रहा था, जैसे मा के अंदर उसका डवलप्मेंट चल रहा है, उसी समय कुछ प्राब्लम हुआ, और वो छेद जो बंद हो जाना चाहिए था डवलप्मेंट के समय, वो छेद बंद नहीं हुआ, ये छेद सब में होता है, बट उमर के साथ, जैसे जैसे उसका डवलप्मेंट होता है, वो बंद हो जाता है, जनम के समय अधिकांस लोगों के दिल में छेद नहीं होता है, बट कुछ लोगों के दिल में छेद होता भी है, तो वो भी कुछ एक साल के अंदर धेरे धेरे बंद हो जाता है, बट य लक्षन की बात करें, तो ASD में लक्षन लेट से आता है, 20 सालों के बाद, 25 सालों के बाद, ऐसा नहीं कि छेद 20 साल में हो गया, 25 साल में हो गया, छेद जनम से है, बट सिम्टम डवलप होने में लेट हो रहा है, बट यदि दूसरे तरह का छेद BSD रहा है, तो वो थोड़ा जल्दी डवलप करता है, PDA भी जल्दी सिम्टम डवलप हो जाता है, तो सिम्टम का डवलपमेंट भले ही आपको 2 साल, 4 साल, 5 साल में हो रहा हो, या 20 साल या उसके बाद हो रहा हो, लेकिन वो छेद जनम से था, जो सुरू में लोगों को नहीं पता चला, और बाद में होई, तो लोग डॉक्टर के पास जाते हैं, तब जांच में महसूस होता है कि इनके दिल में छेद है, तो यह बात कर रहे हैं, छेद के तो यह जनम से होता है, छेद बाद में नहीं बनता, जैसा कि आपे दिकतों के बारे में बात किया, तो किस तरीके के लोगों को इसमें के दिक्कत होती है? जैसे हम बोल रहे थे कि जनम के समय छेद बहुत बच्चों में मिल सकता है, हमें इंतजार करना पड़ता है, देखना पड़ता है कि छेद का साइज क्या है, यदि A.S.D. की बात करें तो भी बंद हो सकता है, B.S.D. भी पहले एक साल तक बंद हो सकता है, यदि उसके बात और लक्षन आना सुरू हो गया है, तो हमें ये जाच करके देखना पड़ता है कि छेद का साइज क्या है, लोकेशन क्या है, ऐसा कुछ छेद है, जिसमें बिना उप्रेशन के भी हम लोग बंद कर सकते हैं, उसे डिवाइस से बंद करना बोलते हैं, इसमें मरीज को बेहोस अच्छा नहीं होना, जहां डिवाइस नहीं लग सकता है, तो उस हालात में हाट को खोल के, ओपन करके, और उप्रेशन करके बंद करने की जवरत है, लेकिन एक बार यदि ये एफेक्टिबली ये ठीक से बंद हो गया, और उप्रेशन सक्सेस्फुल रहा, तो आगे बंद होने लाइक नहीं है, तो उप्रेशन करा के बंद करें, क्योंकि एक बार शक्सेस्फुल बंद हो गया, तो फिर आगे बच्चे का लाइफ नॉर्मल रहेगा, इस दोरान बचाव किस तरीके से किया जा सकता है, तो यह अम लोग बात करें, बच्चाव का तो जिसमें मा गरवती है, उस समय उसे healthy खाना है, और कुछ ऐसा चीज नहीं लेना है, जिससे कि बच्चे के heart के development में दिक्कत हो, बट यूजली यह जनेटिक होता और बहुत जादा हमारे पास options नहीं होते हैं, तो इसलिए यदि छेद है, तो उसका समधान ही करना पड़ेगा, और बढ़ जाता है, वैसे में operation successful नहीं रह पाता है, उस हालात में फिर यह दिक्कत या लाइलाज हो जाता है